गाइस, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे हम बहुत ही कम समय में 95% तक मार्क्स गेन कर सकें? परीक्षा के परिणाम इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपने उसकी तैयारी कैसे की है। यहाँ हम आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स लेकर आए हैं जो board exam की तैयारी में आपकी मदद करेंगे। सफलता हासिल करने के लिए मेहनत ज़रूरी है। board exam पर भी ये बात लागू होती है। अगर आप board exam में अच्छे अंकों से पास होना चाहते हैं तो उसकी तैयारी अभी से शुरू कर दें। सिलेबस को अच्छी तरीके से पढ़ें और समझ लें। परीक्षा पहले क्लास में महत्वपूर्ण टॉपिक्स डिस्कस होते हैं, उसे कभी ना छोड़ें। घर में पढ़ाई के लिए कोई शांत कोना ढूंढ लें। बेहतर होगा यदि आप रूटीन बनाकर पढ़ाई करें। सैंपल पेपर की मदद ज़रूर लें। इसके ज़रिए आप परीक्षा के पैटर्न को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। परीक्षा की तैयारी के दौरान कई छात्र खाना पीना छोड़ देते हैं, यह उनके लिए सही नहीं है। हेल्दी खाना खाएं। हर विषय के छोटे-छोटे नोट्स बनाएं। बेहतर होगा कि पढ़ाई करते हुए आप हर पैराग्राफ के लिए एक-एक लाइन का नोट तैयार कर लें। इस तरह आपकी अच्छे से तैयारी होगी। स्टडी के दौरान ना तो बार-बार पढ़ने से उठें और ना ही फ़ोन पर बात करें। बहुत कम बचे हुए दिनों को सभी विषयों में बराबर समय दें, अन्यथा पढ़े हुए विषय याद नहीं होंगे। एग्ज़ाम को सामान्य रूप से लें। इस बात को मन से निकाल दें कि पेपर टफ आएगा। पेपर आपके किताब के अंदर से ही आएगा। अक्सर स्टूडेंट्स को लगता है कि कम खाने से नींद नहीं आएगी। अगर ऐसा सोचते हैं तो यह बिल्कुल गलत होगा। पढ़ाई के लिए खाना पीना बहुत ज़रूरी है। स्टूडेंट्स घर का बना हुआ ही खाना खाएं, अधिक से अधिक तरल पदार्थ को लें और साथ ही पूरी नींद लें।
गाइस, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.